आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशिन की फोटो कीजो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नौ हम जानते हैं कि प्लांट्स क्या है बसी क्या है यानि क्या करते हैं, प्लांट भी respire करते हैं, तो उसके लिए main phenomenon कौन सा जरूरी होता है, that is gaseous exchange, यानि gaseous का exchange होना, तो अगर हम सबसे पहले देखें, photosynthesis, photosynthesis में क्या हो रहा है, carbon dioxide तो वो use कर रहे हैं, और oxygen क्या कर रहे हैं, release करते हैं, ठीक है, तो अब यहाँ पे, जो gaseous exchange है, वो किसकी help से होता है, वो help से होता है, stomata, किसकी help से होता है, जो basically क्या है, एक pore type का structure है, कैसा porous structure है, जो कहां present होता है, beneath the leaf, यानि aerial part में यह present होता है, ना कि roots में present होता है, और जो gaseous exchange होता है, वो किस तरीके से होता है, basically by the process of diffusion, किस तरीके से होगा, वो diffusion की process से होता है, तो हमें अगर हमें देखना हो कि gaseous exchange in plants occur through, तो हमारा answer क्या होगा, कि gaseous exchange किसकी help से होता है, with the help of stomata से होता है, ठीक है, thank you. क्लासिक से 12 से लेके NEED IIT जेही means और advance के लेवल तक, 10 मिलियन से जादा students का भर हो सा, आज जी डाउनलोड करे doubtnet आप, या WhatsApp कीचे अपने doubts 84444 पर,